डाली डाली फूलियों की तुझे को बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्रा खंड में बादलों के ओड के ओडनी वादियां घीत सुनाए मीठे मेरे उत्रा खंड में अरे पीजोरे पीजोरे मेरे पाहण को अरे पीजोरे पीजोरे मेरे पाहण को ठंडो पाणी ठंडो पाणी ठंडो पाणी ठंडो पाणी सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते मेरा नाम है मनीशा बजवाल और स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में देव हुं उत्राखन के इन खूप सरस्ती वादियों से तो दोस्तों आज के व्लोग की सुरवात हो रही है सुभा के दस बजे से और हम ल लगाना जो होता था मैंने बताया था जो सारी लगाना जिसको हूँते सटी सारी लगाने के लिए आरखे थे तो गदाओ ब्यार खेए और ये कल है माएक से वापस तो सब लोग लगे वे और आज दीर भी आई है साथ में तो बहुत जल्दी जल्दी ने पड़ गया है यह रीप्रणम पुरा हुग और केंट को थे दोगों हुआ हैं हुग आज सक्रू त्सक्राइब जाएंगे असी भीषायRO शटी शाओ नवाय जान्यादाइब और इस सबीमी का बश सकााव 50 पूछाता, मतलब इंस्ट्रा पे पूछाँ गई है, ऐसे कुछ कहीं पूछाता कि मंडवा क्या होता है, तो मंडवा जो होता है वो एक बारिक प्रकार का अनाज होता है, जिसके रोटिया बनती हैं, और धंडि के टाइम पर मंडव की रोटी बहुत ज़ादा खाए जाती है ह तो फिलाल चलते हैं दूसरे खेत में कि धान वाला जो काम है वो पूरा हो गया है लेकिन उपर जो गाउं में हमारा पुराना वाला मकान है तो उसके आगी पीछे हमें जोंगोरे की गुड़ाई करनी है जोंगोरे को भी सारी लगाना है तो चलिए बने रहिए मेरे व्लोग म मेरे उत्रा खंड में मुसाफिर मेरे उत्रा खंड में बादेलों के ओड़के ओड़नी वादियां घीत सुनाएं मीठे मीठे मेरे उत्रा खंड में यहाँ पर देखिये मैडम जी माई के ज्याने के बात बहुत जादा चैनी हो गई है और गुड़ा एकन्नी इसने स्टार्ट कर ली है तो चलिए धूप भी लगभग बहुत जादा होने लग गई है तो पहले अपना काम लिफ्टा देते हैं उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं ठीक है ना हुआ हुआ है तो दोस्तों ये देखे आज पहली बार हम लोग खा रहे हैं खेत में आइस क्रीम और ये कह रही है मैं रही है काश हमेसा आइस क्रीम खाने का मौका मिल जाए खेतों में तो मजाए जाए इसके लिए हमेसा इसक्रीम लेका आना भई कोई खेत में आज तो मजा आगिया बादलों के ओड़ के ओड़नी वादियां घीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उतरा तो दोस्तों अभी दो बज़रे हैं और सभी गाओं के मेलाएं अपने खेतों से धान की गुड़ाए करके वापस आ रही हैं तो दूप बहुत जादा हो रही है तो सब लोग पेड़ की च्छाओं में बैठे गया है फिलाल दोस्तों हम लोग तो पहुँचगे हैं घर पे और अभी इन लोग को जो है इन दीडी लोगों को बहुत जादा थकान लगी थी तो यह हमारे घर के सामने भूँत सारे पेड़ हैं तो अभी च्छाओं में बैखी हुए हैं और इन लोगों जो है अभी बहुत ऊपर चाड़ना है मतलब अपने घर की लिए बहुत दूर जाना है तो यह लोग थोड़ा यहां भी रेस्ट कर रहे हैं बाकी थकान से सब के हालत धीली और किया फिलाल तो थंडो पाड़ी थंडो पाड़ी थंडो पाड़ी तो अभ रहे हैंenger ुटर त्षयां बादलों के ओड़ के ओड़नी वादियां घीत सुनाएं मीठे मीठे मेरे उत्रा खली